Hello friends, this is Madhu and welcome to our YouTube channel aim with madhu. दोस्तों चलिए डिस्कस करते हैं अपने नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट को। इसमें हम डिस्कस करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट टेन क्वेश्चन जो आपके यूपीटेट के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट क्वेश्चन है, बालक में संस्कारों का प्रारंभ कहाँ से होता है? ऑप्शन है आपके विद्यालय, परिवार, सिनेमा घर या फिर खेल का मैदान। तो बालकों में संस्कारों का प्रारंभ होता है उसके परिवार से। परिवार को समाजीकरण की प्राथमिक इकाई यानी कि प्राइमरी एजेंसी बोला जाता है सोशलाइजेशन की, परिवार को। और सेकेंडरी एजेंसी जो है वो बोला जाता है विद्यालय को। विद्यालय को बोला जाता है द्वितीयक एजेंसी और परिवार को बोला जाता है प्राथमिक एजेंसी। तो बालक में संस्कारों का प्रारंभ कहाँ से होता है? वो होता है उसके परिवार से। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि खेल के मैदान में कौन सा विकास होता है? ऑप्शन है शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास या फिर उपरोक्त सभी। खेल के मैदान में कौन सा विकास होता है? खेल के मैदान में ये सभी विकास होते हैं। शारीरिक विकास भी होता है जब बच्चा खेल खेलता है, मानसिक विकास भी होता है और सामाजिक विकास भी होता है, क्योंकि जब बच्चा ग्रुप में खेलता है, एक दूसरे बच्चे से इंटरेक्ट करता है, अंतर्क्रिया करता है दूसरे बच्चों से, तो वहाँ उसका सामाजिक विकास भी होता है। तो खेल के मैदान में बच्चों के ये सभी विकास होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छः से बारह वर्ष की आयु कहलाती है। ऑप्शन है शैशव अवस्था, बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था या फिर किशोर अवस्था। तो छः से बारह वर्ष की आयु क्या कहलाती है? ये कहलाती है उत्तर बाल्यावस्था। शैशवावस्था की समय अवधि क्या है? ये है जन्म से दो वर्ष तक। बाल्यावस्था, वैसे तो हम जो बाल्यावस्था है वो छः से बारह वर्ष तक उत्तर बाल्यावस्था होती है और दो से छः वर्ष तक होती है प्रारंभिक बाल्यावस्था। तो बाल्यावस्था का जो टाइम पीरियड है वो दो से बारह वर्ष तक है। इसके बाद आती है किशोर अवस्था। किशोर अवस्था छः से होती, किशोर अवस्था होती है बारह से अट्ठारह तक। तो शैशव अवस्था का जो टाइम पीरियड है वो जन्म से दो वर्ष तक और उत्तर बाल्यावस्था का होता है छः से बारह वर्ष तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक के सिर एवं मस्तिष्क का सर्वाधिक विकास किस अवस्था में होता है? ऑप्शन है प्रौढ़ावस्था, शैशव अवस्था, किशोर अवस्था या फिर बाल्यावस्था। बालक के शरीर और मस्तिष्क का सबसे ज्यादा विकास किस अवस्था में होता है? ये होता है शैशव अवस्था में। शैशव अवस्था में बच्चे का जो मानसिक विकास है और बच्चे का शारीरिक विकास है वो बहुत तीव्र गति से, तीव्र गति से होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है। ऑप्शन है आपके छः माह, आठ माह में, नौ माह में या फिर तीन माह में। तो जो बालक होता है वो अपनी माँ को कितने मंथ्स में पहचानना आरंभ कर देता है? तीन महीने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में माता-पिता को भूमिका निभानी चाहिए। ऑप्शन है नकारात्मक, सहानुभूतिपूर्ण, अग्रोन्मुखी या फिर तटस्थ। तो कैसी भूमिका निभानी चाहिए बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में? अग्रोन्मुखी भूमिका होनी चाहिए माता-पिता की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है? ऑप्शन है अभिभावक एवं अध्यापक का, सेकंड है सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारकों का, थर्ड है वंशानुक्रम एवं वातावरण का और फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो मानव विकास किन दोनों के योगदान का परिणाम है? ये है वंशानुक्रम और वातावरण दोनों का। ये क्वेश्चन आपका सीटेट हो, यूपीटेट हो, ये क्वेश्चन आपका बार-बार रिपीट होता है, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? ऑप्शन है आपके वीडियो अनुरूपण, प्रदर्शन, स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव या फिर ये सभी। तो बच्चे जब प्राथमिक स्तर पर होते हैं तो उनके द्वारा जो खुद से काम करके उन्हें अनुभव प्राप्त होता है वो सबसे अच्छा माना जाता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन थर्ड, स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से किसमें भिन्न होते हैं? ऑप्शन है विकास की दर, विकास क्रम, विकास की सामान्य क्षमता या फिर वृद्धि एवं विकास के सिद्धांतों में। तो जो व्यक्तिगत शिक्षार्थी है वो एक दूसरे से किसमें भिन्न होते हैं? वे भिन्न होते हैं विकास की दर में, क्योंकि जो विकास का क्रम है वो तो सभी में सेम होगा कि जो विकास है वो सिर से पैर की ओर होगा, लेकिन विकास की दर अलग-अलग अवस्थाओं में अलग-अलग व्यक्तियों की अलग-अलग हो सकती है। तो इसीलिए व्यक्तिगत शिक्षार्थी जो है वो एक दूसरे से भिन्न होते हैं विकास की दर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण है? ऑप्शन है लिखना, फुदकना, चढ़ना या फिर दौड़ना। तो जो सूक्ष्म गतिक कौशल कौन से होते हैं? जिसमें हमारी छोटी मांसपेशियों का यूज होता है, हमारी छोटी मसल्स यूज होती है, वो होते हैं फाइन मोटर्स। तो कौन सा है इसमें से सूक्ष्म गतिक कौशल का उदाहरण? ये है लिखना। फुदकना, चढ़ना, दौड़ना, इन सभी में हमारी बड़ी मांसपेशियां यूज होती हैं। लिखने में हमारी छोटी मांसपेशियां मांसपेशी जो है वो यूज होते हैं, इसीलिए ये उदाहरण है सूक्ष्म गतिक कौशल का। तो यहाँ होते हैं आपके ten question complete. I hope कि आपको सभी क्वेश्चन समझ आए होंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और बार-बार ये क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।
Thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने व्हाट्सएप स्टडी ग्रुप में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें।